ये दुनिया एक रंगमंच है और हम सब इसकी कठपुतलियां, जिसकी डोर ऊपर वाले की उंगलियों में बंधी है और कौन कब कहां कैसे उठ जाएगा ये किसी को भी नहीं पता। हा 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 हा। मेरा ये डायलॉग सुनकर आपको जरूर आनंद के राजेश खन्ना याद आए होंगे। theatre एक अभिन्न अंग है एजुकेशन का। आज अपने वीडियो के अंदर हम theatre in education की बात करेंगे और जब मैं ये बात कहती हूँ तो मुझसे कई बार Teachers कहते हैं कि मैम ये प्राइमरी में होना चाहिए या हायर क्लासेस के अंदर। तो अगर मैं आपको इसको एज अ पेडागॉजिकल टूल बताऊं जिसको आप अक्रॉस यूज कर सकते हैं तो I am sure ये आप सबके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होगा। जय हिंद, मैं Sapna Agarwal from I Big Wonder और आज अपने वीडियो के अंदर एक एक करके हम सारी चीजें theatre in education के ऊपर बात करेंगे, साथ ही drama as a subject and drama as a approach. और जब आप अप्रोच समझ जाएंगे तो आप इसको डेफिनेटली एक पेडागॉजिकल टूल की तरह यूज कर पाएंगे। तो इन सारी चीजों को जानने के लिए आप मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लास्ट तक पूरा वीडियो देखिएगा, आपके कमेंट्स का वेट करूंगी और फिर सबके साथ इसको शेयर जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले मन में सवाल आना चाहिए, why theatre? Human beings को प्ले is मतलब एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। खेल जिसको हम बोलते हैं, बच्चे ये चीज नेचुरली करते हैं और बड़े या ग्रोन अप्स या एडल्ट्स, आपने देखा होगा जो लोग बहुत मूवमेंट भी नहीं कर पाते वो बैठकर ताश खेलते हैं या कैरम बोर्ड, चेस, लूडो, ऐसी बहुत सारी चीजें खेलते हैं। तो play is a very important thing. अब बात होती है आर्टिस्ट की, तो कुछ लोग कलर्स और लाइंस के साथ खेलते हैं, कुछ लोग music और रिदम्स के साथ खेलते हैं और कुछ लोग शब्दों और मेटाफर्स के साथ खेलते हैं। और इन सारे लोगों के अमालगमेशन को हम बोलते हैं थिएट्रिक्स। है ना मजेदार और बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा होगा। ये सारी चीजों को जब हम एक एक करके यूज करेंगे और इनके टूल्स को वहां से उठाएंगे तो बनता है ड्रामा एज अप्रोच। तो आपके मन में सवाल हो रहा होगा कि भाई कौन सी वो एक्टिविटीज हैं जिनको हम यूज कर सकते हैं, तो और कहां कहां एक्टिविटीज तो मैं अभी बताती हूं आपको, पर कहां कहां आप बच्चों के साथ स्कूल सिस्टम में यूज कर सकते हैं वो सबसे पहले जान लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सुबह की मॉर्निंग असेंबली से। फिर जीरो पीरियड को आप बहुत ही बेहतरीन ढंग से यूज कर सकते हैं। आर्ट्स, थिएट्रिक्स, ड्रामा, कैसे वो भी मैं बताती हूँ। स्पेशल इवेंट्स एंड सेलिब्रेशन में तो हम यूज करते ही हैं। इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन्स और इंट्रा स्कूल माने हाउस सिस्टम है ना आपके यहाँ। फील्ड ट्रिप पर आप जाते हैं एक्सकर्जन्स के लिए स्टूडेंट्स को लेकर, वहां पर भी आर्ट और theatre बहुत सारा आता है। गार्डनिंग जैसी कुछ एक एक्टिविटीज है वो भी मैं आपको बताऊंगी। बाल सभा बहुत सारी जगह पर होती है और वहां पर हम विभिन्न एक्सप्रेशन के फॉर्म को यूज कर सकते हैं। मैगजीन जहां पर आप रिटन, परफॉर्मेंस के तरीके से या एक्सप्रेशन के तौर पर आप ड्रामा को लेकर आ सकते हैं। जब हम ये सारी बात कर रहे हैं तो आपके मन में एक सवाल जरूर और आना चाहिए कि क्या आइस ब्रेकर्स भी यूज होते हैं theatre के अंदर? यस, पर आपको एक कंफ्यूजन दूर, क्या है आइस ब्रेकर मैं बता रही हूं, पर ice breaker, energizers, brain teaser, warmers, ये सारी अलग अलग चीजें हैं और अलग अलग ढंग से यूज करी जाती है और बहुत वैरायटी होती है इसके अंदर। पर आइस ब्रेकर क्यों यूज करते हैं? देखिए, जो हम चीज रेगुलरली यूज कर रहे हैं या हम जो मोनोटोनस पैटर्न फॉलो कर रहे हैं उसको ब्रेक करने के लिए हम जो एक्टिविटी करेंगे उसको आइस ब्रेकर बोलते हैं। जैसे बचपन में हम जब गेम खेला करते थे ना, जहां पर अचानक से कोई बोल देता था स्टैचू, ओ हाँ thank you, हाँ, और हम उसी जगह पर फ्रोजन हो जाया करते थे। तो जब तक कोई ओवर नहीं कहेगा तो इसको आप यूज कर सकते हैं कि आप कोई music चलाएं या कोई एक्टिविटी करें और अचानक से आप स्टैचू बोलें, वहीं पर इसको आप अलग अलग ढंग से कर सकते हैं। जैसे long music short freeze, then short music long freeze, और सिमिलरली तो 3-4 अप्रोचेस है जिसको आप यूज कर सकते हैं। अच्छा, वो एक्टिविटी आपको याद है जिसको हम बोलते थे स्टोन पेपर सीजर? कि चलिए खेलें अपने साथ मिलकर, आइए खेलते हैं stone paper scissor, stone paper scissor. अच्छा, एक और एक्टिविटी हुआ करती थी जो हम खेलते थे, ये राइट, और हम इसके साथ बहुत सारी चीजें गाते थे, राइट। जो मेरे साथ खेलते हैं उनके चेहरे पर खुद ब खुद स्माइल आ गई है। मैं चेहरा आपको उनका दिखा नहीं रही हूँ, कभी इसको हम theatre करके आपको जरूर दिखाएंगे। ठीक है, तो जब हम आइस ब्रेक करते हैं ना, या आइस ब्रेकिंग एक्टिविटीज करते हैं, ये कई तरीके से यूज होती है, मैं आपको साथ शेयर करके बताती हूँ। तो कई बार आप कुछ गेम्स को यूज करते हैं, जैसा मैंने आपको बताया, और भी बहुत सारे गेम्स हैं, राइट। आप अगर चाहेंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में डालिएगा, मैं कमेंट में ही बहुत सारे गेम्स आपको आइस ब्रेकर्स के Primary Classes और हायर क्लासेस के लिए सजेस्ट कर दूंगी, तो वेट करूंगी आपके कमेंट का। अच्छा, यहाँ पर कई बार हम आइस ब्रेकिंग में सेंसेस को यूज करते हैं, जैसे कुछ गेम्स टच करने के होते हैं, राइट, कुछ गेम्स स्मेल करने के होंगे, कुछ देखने के गेम्स होंगे, तो ऑल 5 सेंसेस को हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। कई बार आइस ब्रेकिंग में आप इमोशंस को यूज कर सकते हैं, तो जैसे आप सामने नजर से नजर मिलाकर देख रहे हैं कौन पहले हंसेगा या कौन पहले आंख झपकेगा, these are all ice breaking games. साथ ही साथ आप बॉडी को यूज करें, you know when the child is opening up the body, touch, move, आप अपना नाम बताने के लिए बोलिए और बोलिए कि somebody is going to throw the ball and फिर वो अपना नाम बताएंगे, तो बॉडी का यूज हो रहा है। लैंग्वेज को आप यूज करें कि जो भी बोलेगा एक नया वर्ड या एक नया वोकैबुलरी या अपने नाम के पहले एडजेक्टिव लगाकर बोलेगा। सो ये सारी चीजों से आप कहीं ना कहीं पर theatre को इनडायरेक्टली एज अ टूल लेकर आ रहे हैं।
जब मैं आइस ब्रेकर की बात करती हूँ ना और मैंने इमोशंस की बात करी, तो यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि critical thinking पैरेलली हो रही है, आप दूसरे को एनालाइज कर रहे हैं। कई बार हम ट्रूथ एंड डेयर का गेम खेलते हैं, तो यहाँ पर बच्चा सोच रहा है कि क्या चीज इंपॉर्टेंट थी और पोस्ट डिस्कशंस भी होते हैं इसके अंदर। तो यहाँ मैं अपने वीडियो के अंदर तो आपको केवल आइस ब्रेकर सजेस्ट कर रही हूँ, लेकिन इसका पूरा एक पैटर्न होता है कि कैसे खेला जाएगा, कितने मिनट तक खेला जाएगा और इसके आउटकम्स हम क्या प्लान कर रहे हैं या हमारे पहले से प्लान है तो वो डिराइव हुए या नहीं हुए, तो उसी बेस पर इवैल्यूएशन होता है हर एक्टिविटी का, राइट। और जैसे कि जब आप परफॉर्मेंसेस के ऊपर आ जाएं, आइस ब्रेकर से आगे बढ़ जाएं एक्टिविटीज के अंदर, तो Storytelling, परफॉर्मेंसेस, प्रेजेंटेशंस, ये सारी चीजें इसके अंदर आती हैं। मैं कुछ एक एक्टिविटीज आपको बताती हूँ, आप बहुत केयरफुली इनको बुलेट करें, ध्यान से सुने और इसको यूज करें। बहुत नोट करके लेकर आई हूँ आपके लिए एक्टिविटीज, जैसे आप ड्रामा या theatre in education को ब्रेनस्टॉर्मिंग के साथ कर सकते हैं, राइट। जो भी आप जहां पर भी आप उससे जानना चाहें कमेंट बॉक्स में डालें, मैं उसी चीज के ऊपर डिटेल कमेंट में ही लगा दूंगी, आपको फायदा होगा उससे। अरे ग्रुप एक्टिविटी के अंदर आप यूज कर सकते हैं, तो आप कई बार एक ग्रुप बैठा होता है, उनको कोई टॉपिक देते हैं, वहां पर आप ऐसे कर सकते हैं, प्रेजेंटेशंस में कर सकते हैं। और एक एक्टिविटी होती है जिसको हम बोलते हैं VIPP, मतलब विजुअलाइजेशन इन पार्टिसिपेटरी प्रोग्राम्स। तो कोई प्रोग्राम हो रहा है और कुछ लोग देख रहे हैं और वहां से आप बहुत सारी लर्निंग ड्राइव कर सकते हैं। तो जिसको हम वीडियो लर्निंग बोलते हैं वो यहाँ पर हुआ है। रैपिड फायर तो बहुत इंटरेस्टिंग होता है, है ना, एक के बाद एक के बाद ठक ठक क्वेश्चन पूछना। दूसरा होता है buzzer round, similar set of questions को बजर टाइम बाउंड आप कर देते हैं, तो there is a lot of things which you have to cover up in that same time और कितने करेक्ट आंसर हुए। वहां पर भी कहीं ना कहीं art, theatre, activity, approaches, ice breaking games, ये सारी चीजें वहां पर हो रही हैं। केस स्टडी करें, क्वेश्चन बॉक्स करें, राइट। एक बहुत ही अच्छी इंटरेस्टिंग आपको एक्टिविटी सजेस्ट करती हूँ, PMI, plus minus और इंटरेस्टिंग। माने एक चार्ट बना लें और जब आप स्टूडेंट्स के साथ कोई एक्टिविटी कर रहे हो, अगर उस एक्टिविटी में उन्होंने कुछ अच्छा किया उसको प्लस में लिख लें, कुछ अच्छा नहीं किया उसको माइनस में लिख लें, और उस एक्टिविटी में कुछ exclusively out of the way कर दिया उसको इंटरेस्टिंग में कर लें। आपके पास एक चार्ट बन जाएगा सारे पार्टिसिपेंट्स का, उसको डिस्कस करें। ये 6 ऑनवर्ड्स आप अलग अलग चीजों के साथ कर सकते हैं। सोशल स्टडीज के अंदर जैसे प्ले करना छोटे नाटक के साथ, हिस्टोरिकल चीजों को, सिविक्स या पॉलिटी की चीजों को लेकर, नुक्कड़ नाटक में हमने बहुत सारे थीम्स को जागृत किया है। मैथमेटिक्स में अपने आप में बहुत सारा theatre हो सकता है, साइंस में इतने सारे डेमोन्स्ट्रेशंस एंड प्रेजेंटेशंस होती हैं, राइट। तो subject integration is very easy. और जब हम इन सारी चीजों की बात कर रहे हैं, I am sure आज मेरा ये वीडियो आपके क्रिएटिव, जिसको बोलते हैं ना थिंकिंग थिंग्स को बिल्कुल टक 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 कर रहा है। तो मैं आपके कमेंट्स का डेफिनेटली वेट करूंगी कि आपकी क्या प्लानिंग है और आप मुझसे theatre in education या ड्रामा एज एन अप्रोच में और क्या क्या जानना चाहेंगे।
तो मैं आज इतनी अच्छे पेडागॉजिकल टूल के साथ आप सबको छोड़ रही हूँ। I am sure मेरा वीडियो आपको बहुत बहुत हेल्पफुल होने वाला है। मैं हमेशा कहती हूँ that everybody has a right to say I big wonder. मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और सबके साथ शेयर जरूर करना है। आज के लिए जय हिंद।